सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant चैनल को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको Realme U I four point zero based on Android thirteen का अक्टूबर मंथ में कौन कौन से डिवाइसेस को कब तक ये अपडेट देखने को मिलेगा और इसके लिए कौन कौन सा रिक्वायर्ड वर्जन लगेगा और Realme U I four point zero को कैसे अप्लाई करना है, कैसे फॉर्म फिलअप करना है और साथ ही बग्स देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों Realme ने अगस्त के मंथ में Realme U I four point zero का अर्ली एक्सेस अपडेट जो है प्रोवाइड किया है और यहाँ पर अगस्त में Realme G T two Pro को मिला है। उसके बाद सितंबर में Realme G T Neo three one fifty watt, Realme G T Neo three and Realme G T two को देखने को मिला है। अब दोस्तों बात आती है अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू की। तो यहाँ पर Realme G T Neo three T, Realme nine Pro Plus five G, Realme nine Pro five G and Realme nine i five G को Realme U I four point zero based on Android thirteen का अर्ली एक्सेस अपडेट जो है देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर बात आती है कि कब तक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो भी डेट मैं बताऊंगा वो अनऑफिशियल है, लेकिन दोस्तों मैंने अपने सोर्स से जितना भी पता किया है तो वही डेट निकलकर सामने आया है। तो यहाँ पर Realme G T Neo three T को फिफ्टींथ अक्टूबर से ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर के बीच में Realme U I four point zero का अर्ली एक्सेस अपडेट जो है देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बात आती है Realme nine Pro Plus, Realme nine Pro and Realme nine i five G को ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर से थर्टी अक्टूबर के बीच में Realme U I four point zero का अर्ली एक्सेस अपडेट जो है देखने को मिल जाएगा। तो ये तो हुई दोस्तों इसके रोल आउट डेट। अब दोस्तों बात आती है कि कौन कौन से डिवाइसेस को कौन कौन से रिक्वायर्ड वर्जन के हिसाब से Realme U I four point zero का अर्ली एक्सेस अपडेट जो है देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर Realme G T Neo three T को ए डॉट जीरो फाइव का करंट रोम वर्जन इंस्टॉल होना जरूरी है, तभी आपको Realme U I four point zero का अर्ली एक्सेस अपडेट जो है देखने को मिलेगा। इसी के साथ Realme nine Pro Plus को A dot thirteen, Realme nine Pro को A dot forty four and Realme nine i five G को ए डॉट टेन का करंट रोम वर्जन इंस्टॉल होना जरूरी है, तभी आपको Realme U I four point zero का अर्ली एक्सेस अपडेट जो है देखने को मिलेगा।
अब दोस्तों बात की जाए इसे कैसे अप्लाई करना है, तो इसके लिए सबसे पहले जाना होगा फोन के सेटिंग में, फिर नीचे की साइड अबाउट डिवाइस में जाना है और ऊपर में अप टू डेट के ऑप्शन को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर Realme U I का सॉफ्टवेयर अपडेट इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको ऊपर के राइट कॉर्नर में थ्री डॉट देखने को मिलेगा, उसको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो वहां पर आपको ट्रायल वर्जन या बीटा प्रोग्राम देखने को मिल जाएगा, उसको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको Realme U I four point zero का अर्ली एक्सेस फॉर्म देखने को मिल जाएगा। उस फॉर्म को क्लिक करना है और कुछ सेकंड के लिए वेट करना है। उसके बाद आपको उस फॉर्म में अप्लाई now का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे ही अप्लाई now करेंगे तो आपको उस फॉर्म में मोबाइल नंबर या फिर ईमेल एड्रेस डालने का ऑप्शन देगा। तो वहां पर आप अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल एड्रेस डालकर नीचे की साइड टर्म्स एंड कंडीशन का छोटा सा चेक बॉक्स देखने को मिलेगा, उसको चेक करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका फॉर्म सक्सेसफुल सबमिट होकर अंडर रिव्यू में चला जाएगा। उसके बाद आपको वेट करना पड़ेगा कि आपका फॉर्म अप्रूव हो रहा है या रिजेक्ट। आपका फॉर्म रिजेक्ट होता है तो आपको अपडेट नहीं मिलेगा, नेक्स्ट टाइम के लिए वेट करना पड़ेगा। और अगर अप्रूव होता है तो आपको चौबीस घंटा के अंदर में अपडेट जो है देखने को मिल जाएगा, जो कि पाँच जी बी के आसपास देखने को मिलेगा। अब इसके अलावा बात की जाए कि इस अपडेट को करने के बाद हमें bugs देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो अपडेट है first trial version early access update है, जिसमें आपको काफी सारे bugs देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि काफी ज्यादा battery draining, heating issue, app crashing issue, इस टाइप से काफी ज्यादा bugs देखने को मिल सकता है। तो अगर दोस्तों आप इन सभी bugs को इग्नोर कर सकते हैं, टेस्टिंग पर्पस के लिए इंस्टॉल करना चाहते हैं, तभी आप इसे इंस्टॉल कीजिएगा, नहीं तो आप कुछ महीने वेट कीजिएगा। आपको ओपन बीटा देखने को मिलेगा जो कि ट्रायल वर्जन से थोड़ा अच्छा देखने को मिलता है, और उसके बाद आपको स्टेबल अपडेट तो देखने को मिलेगा ही, जो कि निन्यानवे परसेंट बग फिक्सेस के साथ देखने को मिलता है। तो ये रहा दोस्तों Realme U I four point zero based on Android thirteen का कंप्लीट प्रोसेस। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।